नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel RAJ SCHOOL HELP पर। साथियों, आज की इस वीडियो के अंदर अपन सेशन 2019-20 की कक्षा 9th और 11th के रिजल्ट के बारे में बात करेंगे कि आखिरकार हमें 9th और 11th का रिजल्ट है वो किस तरह से तैयार करना है, क्योंकि इस बारे में काफी बार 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 स्कूल साथियों के मुझे कमेंट भी मिल रहे थे और बार बार यही पूछ रहे थे कि सर 9th और 11th का रिजल्ट है वो हमें कैसे तैयार करना है। तो साथियों, इस वीडियो के अंदर आपके सारे जो कंफ्यूज है वो दूर हो जाएंगे। इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक आप जरूर देखें। हालांकि ये वीडियो है थोड़ी लंबी जरूर होगी क्योंकि इस वीडियो के अंदर कुछ बेसिक जानकारी आपको मुझे देनी है। इसके बाद आपको पीसी की स्क्रीन पर ले जाकर कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं, Excel Sheet वगैरह वगैरह की बात करनी है, सर्टिफिकेट किस तरह से डाउनलोड करने हैं, Excel Sheet है वो कहां से डाउनलोड करनी है, किस तरह से उसमें रिजल्ट है, डाटा फिटिंग करनी है, किन किन बातों को ध्यान में रखना है, वो पीसी की स्क्रीन पर आपको ले जाऊंगा। इसके बाद साथियों आपको इसी वीडियो के लास्ट में कुछ इंपॉर्टेंट बातें वो भी बताऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक आप जरूर देखिए। इस वीडियो के अंदर अपन केवल और केवल कक्षा 9th और 11th के रिजल्ट के बारे में बात करेंगे। यदि आपको कक्षा 1 से लेकर 8 तक के रिजल्ट के बारे में जानना है तो इसके लिए मैंने एक दूसरा वीडियो बना रखा है, उस वीडियो का लिंक आपको ऊपर आई बटन में और इसी वीडियो के लास्ट में आपको मिल जाएगा, क्योंकि इस वीडियो के अंदर अपन 9th और 11th के रिजल्ट के बारे में बात करने वाले हैं। जैसा कि साथियों आप सभी को पता है कि इस बार यानी सेशन 2019-20 में सभी विद्यार्थियों को बिना परीक्षा के अगली कक्षा में प्रमोट कर दिया गया था, केवल बोर्ड कक्षा को छोड़कर। इसके साथ राजस्थान शिक्षा विभाग के द्वारा एक आदेश आया था कि हर एक विद्यार्थी को अगली कक्षा में प्रमोट करना है और प्रमोट करने के साथ ही उन्हें एक प्रमाण पत्र, एक सर्टिफिकेट है क्रमोन्नति का वो देना है। और ये जो प्रमाण पत्र है जो गवर्नमेंट विद्यालय है वो shaladarpan portal से देंगे और जो प्राइवेट जो विद्यालय वो psp portal या फिर आरटी पोर्टल से देंगे। लेकिन यहाँ शिक्षा विभाग के द्वारा दो कंडीशन, दो शर्तें वो रख दी। एक शर्त तो कक्षा 1 से लेकर 8 तक रख दी और दूसरी जो शर्त है वो 9 से लेकर 11 तक रख दी। यहाँ 1 से लेकर 8 तक तो केवल और केवल जो सर्टिफिकेट है क्रमोन्नति का वही देना, इसके अलावा विद्यार्थियों को कुछ भी नहीं देना। लेकिन यहाँ 9th के लिए अलग कंडीशन हो गई। यहाँ पर कक्षा 9th और 11th के विद्यार्थियों को सर्टिफिकेट के साथ साथ मार्कशीट भी वो देनी होगी। और ये जो मार्कशीट है साथियों Excel Sheet में आपको तैयार करनी है। और ये Excel Sheet है आपको कहां से डाउनलोड करनी है वो भी मैं आपको तरीका है इस वीडियो के अंदर मैं आपको बता दूंगा। तो यहाँ एक कंफ्यूज तो आप दूर कर लीजिएगा कि कक्षा 9th और 11th के विद्यार्थियों को सर्टिफिकेट भी देना है क्रमोन्नति का, और इसके अलावा जो मार्कशीट है वो भी आपको देनी है। और ये जो सर्टिफिकेट है आपको psp portal या फिर shaladarpan portal से आपको डाउनलोड करना है। अब देखिए साथियों, यहाँ पर जो Excel Sheet है उस Excel Sheet में आपको विद्यार्थियों के जो नंबर है वो फीड करने हैं, और ये जो नंबर है साथियों, जो तीनों टेस्ट हैं, यूनिट टेस्ट है फर्स्ट सेकंड थर्ड वो भी है, और अर्धवार्षिक परीक्षा, वो तो नंबर आपको चढ़ाने ही है। जैसे तीनों टेस्ट के 10-10 में से आपको चढ़ाने हैं और अर्धवार्षिक जो परीक्षा के वो 70 में से में आपको चढ़ाने हैं। लेकिन यहाँ एक शर्त आ रही है, जो वार्षिक परीक्षा वो तो हुई नहीं, यहाँ पर जो समग्र जो मूल्यांकन है उसके नंबर आपको इस Excel Sheet में केवल 100 नंबर मानकर आपको चढ़ाने हैं, जो कि आपको मैं पीसी की स्क्रीन पर ले जाकर के आपको बता दूंगा। क्योंकि विभाग के द्वारा एक मार्जिन रखा गया था कि भाई ये जो तीनों टेस्ट हैं उन तीनों टेस्ट का प्रतिशत होगा, जैसे 20% है, अर्धवार्षिक परीक्षा का 50% है, इस तरह का एक फॉर्मूला वो बताया गया था आदेश के अंदर। उसी फॉर्मूले के अनुसार ये जो Excel Sheet है वो तैयार की गई है और इसी में आपको डाटा वो चढ़ाना है। पूरी जानकारी बताऊंगा। इसी के लिए साथियों अपनों को चलना होगा पीसी की स्क्रीन पर, वहां पर आपको कैसे डाटा है वो डाउनलोड करना है या सर्टिफिकेट है वो डाउनलोड करना है और किस तरह से हमें Excel Sheet में काम करना है। चलिए चलते हैं पीसी की स्क्रीन पर। लो साथियों, अपन आ गए हैं पीसी की स्क्रीन पर। यहाँ पर अपन सबसे पहले 9th और 11th के जो स्टूडेंट्स हैं उनको अगली कक्षा में प्रमोट करेंगे पीएसपी या फिर आरटी पोर्टल पर। साथियों सबसे पहले आपको पीएसपी या फिर आरटी पोर्टल में लॉगिन होना है अपने स्कूल के यूजर आईडी और पासवर्ड के द्वारा। यहाँ पर मैं ऑलरेडी एक स्कूल की आईडी में लॉगिन हूँ और लॉगिन होने के बाद ये देखिए साथियों, यहाँ पर जो विद्यार्थी टैब है, आप स्क्रीन पर यहाँ देख सकते हो, ये जो विद्यार्थी टैब है, इस विद्यार्थी टैब पर आपको क्लिक करना और क्लिक करने के बाद देखिए साथियों यहाँ पर स्टूडेंट पासिंग सर्टिफिकेट है। चलिए जूम करके मैं आपको दिखाता हूँ। स्टूडेंट पासिंग सर्टिफिकेट सेशन 2019-20, इस पर आपको क्लिक करना। जैसे इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने एक पेज है ओपन हो जाएगा और आप यहाँ पर देख सकते हो क्रमोन्नति प्रमाण पत्र 2020 लिखा हुआ है। आपके विद्यालय में जितने भी कक्षाएं हैं और जितने भी विद्यार्थी हैं वो आपको यहाँ शो हो जाएंगे। अगर फ्रेंड्स आप यहाँ देखोगे तो आपके स्कूल में जो टोटल जो विद्यार्थी हैं विभिन्न कक्षाओं के अंदर उनकी टोटल संख्या आपको यहाँ दिखाई देगा और उसके बाद आपको सभी कक्षाओं के जो विद्यार्थी हैं उनको अगली कक्षा में प्रमोट करना है। अगर आपने प्रमोट कर दिया है तो जो संख्या आपको यहाँ दिखा देगी, वरना प्रमोट आपने नहीं किया है तो आपको यहाँ जीरो है वो दिखा देगा। इसके साथ साथियों अगर अपन थोड़ा सा नीचे जाएं तो अपने विद्यालय में जितने भी कक्षाएं हैं और उन कक्षाओं में जितने भी विद्यार्थी हैं टोटल संख्या आपको यहाँ दिखा देगा और यहाँ पर ही आपको जो प्रमोट किए विद्यार्थी हैं वो भी आपको दिखा देगा। अब देखिए साथियों यहाँ पर हर एक कक्षा है और कक्षा के आगे आप देख सकते हो यहाँ पर जितने भी जो कक्षा है उनके आगे दो ऑप्शन आ रखे हैं, एक तो व्यू लिस्ट आ रखी है और दूसरा ऑप्शन आ रखा है प्रमोट। आपको बारी बारी हर कक्षा के विद्यार्थियों को अगली कक्षा में प्रमोट करना है। साथियों अगर आप यहाँ देखोगे तो फिलहाल आप देख सकते हो मेरी स्क्रीन के ऊपर यहाँ पर देखिए टोटल विद्यार्थी यहाँ पर इस स्कूल के अंदर इतने हैं, लेकिन अभी तक इनको प्रमोट जीरो हुआ है। तो सबसे पहले अपन बारी बारी इनको प्रमोट करेंगे और प्रमोट करने के लिए देखिए साथियों यहाँ पर प्रमोट का ऑप्शन आ रहा है, लेकिन ध्यान कर लेना आप पहले कि आपके विद्यालय के अंदर जो कक्षा है और जिस कक्षा के विद्यार्थी को आप प्रमोट करने जा रहे हैं क्या टोटल संख्या यहाँ पर शो हो रही है क्या। अगर नहीं हो रही है तो आप पहले अपना जो एडमिशन है वो आप चेक कर लें, उसके बाद आप अपडेट कर दीजिएगा और अपडेट करने के बाद यह टोटल संख्या आपको यहाँ दिखाई देगी।
ठीक है, मान लीजिए अपने विद्यालय में टोटल संख्या ये है हर क्लास के अंदर, तो इसी के आगे आपको प्रमोट का ऑप्शन है वो दे रखा है। चलिए यहाँ पर प्रमोट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करते हैं। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक नोटिफिकेशन है वो आ जाएगा और लिखा हुआ है क्या आप इस कक्षा के विद्यार्थियों को क्रमोन्नत करना चाहते हैं, तो आपको ओके पे क्लिक करना है। जैसे ही ओके पे क्लिक करोगे तो साथियों इस कक्षा के सभी जो विद्यार्थी हैं वो अगली कक्षा में प्रमोट है वो हो जाएंगे। तो आप यहाँ स्क्रीन पे देख सकते हो विद्यार्थी को अगली कक्षा में सफलतापूर्वक प्रमोट कर दिया गया, ये मैसेज है आपके यहाँ शो हो जाएगा। उसके बाद आपको इसे क्लोज कर देना। तो अब आप यहाँ पर देखोगे इस कक्षा में पहले एक सौ इकतीस विद्यार्थी थे और यहाँ पर पहले जीरो था। अब ये देखिए एक सौ इकतीस विद्यार्थी हैं वो अगली कक्षा में ऑटोमेटिक है वो प्रमोट हो गए। चलिए अगर अपन यहाँ 11th की बात करें यहाँ, तो आप ये देख सकते हैं यहाँ पर तीन सौ सोलह विद्यार्थी अभी फिलहाल हैं, लेकिन प्रमोट कोई भी नहीं है। तो चलिए यहाँ पर अपन इनको प्रमोट करते हैं और प्रमोट करने के लिए प्रमोट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करते हैं, फिर ओके पे क्लिक करते हैं और उसके बाद ये आपको एक मैसेज है, एक नोटिफिकेशन है वो शो कर देगा और बता देगा कि विद्यार्थी अगली कक्षा में प्रमोट हुए हैं या नहीं है। तो आप देख सकते हैं सफलतापूर्वक प्रमोट कर दिया गया। क्लोज आप कर दीजिएगा और आप फिर से आप चेक कीजिएगा। यहाँ पर देखिए टोटल विद्यार्थी इतने थे और इतने को ही इतने अगली कक्षा में है वो प्रमोट है वो कर दिया। अब देखिए साथियों अगर टोटल संख्या की बात करें तो देखिए टोटल संख्या हमारे विद्यालय में इतनी है और इतने ही विद्यार्थी हैं वो अगली कक्षा में वो प्रमोट हो गए। तो ये अपना पहला काम था अगली कक्षा में प्रमोट करने के लिए। अब देखिए अपन सबसे पहले साथियों चाहे वो 9th क्लास हो या फिर 11th क्लास हो, उसके सभी विद्यार्थियों के जो सर्टिफिकेट है वो हमें डाउनलोड करने हैं। और सर्टिफिकेट डाउनलोड करने के लिए साथियों यहाँ पर देखिए ये जो व्यू लिस्ट आया है, हर कक्षा के सामने व्यू लिस्ट का ऑप्शन है वो आता है। यहाँ पर आपको व्यू लिस्ट पे क्लिक करना है, ठीक है। और जैसे व्यू लिस्ट पे क्लिक करेंगे तो ये सारे जो कक्षा के जो विद्यार्थी उनके जो सर्टिफिकेट है वो आपके सामने आ जाएंगे। इसके लिए थोड़ा सा समय लग सकता है और फिर आपको थोड़ा सा नीचे आना है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो कक्षा 9th और 11th के अंदर, यानी जो भी कक्षा आपने यहाँ सेलेक्ट की है उस कक्षा के जितने भी जो विद्यार्थी हैं आपको यहाँ दिखा देंगे। आप टोटल संख्या है वो यहाँ से देख सकते हो। यहाँ पर हो सकता है कि पेज है वो दो तीन हो, तो यहाँ पर देखिए पेजों की जो संख्या साथियों यहाँ पर तीन है। तो बारी बारी करके आप अगले पेज पे क्लिक कर सकते हैं और अगले जो विद्यार्थी हैं साथियों आप देख सकते हैं। अगर मैं लास्ट पेज पे क्लिक करूं तो टोटल 9th क्लास में एक सौ इकतीस स्टूडेंट थे साथियों और एक सौ इकतीस स्टूडेंट है आपको यहाँ दिखाई देंगे। तो आप देख सकते हो यहाँ पर टोटल एक सौ इकतीस स्टूडेंट हैं यहाँ सो रहे हैं। इसका मतलब है हमारे इस कक्षा के सभी विद्यार्थी हैं वो अगली कक्षा में प्रमोट हो गए। अब देखिए साथियों इन सभी विद्यार्थियों के आपको जो ये जो सर्टिफिकेट है वो आपको डाउनलोड करना है और यहाँ पर एक ऑप्शन आ रहा है ऊपर, यहाँ पर देखिए इसको आपको चेक करना है। सभी जो स्टूडेंट के सर्टिफिकेट है वो एक साथ है वो डाउनलोड हो जाएंगे। आप देख सकते हो सब पर चेक बटन है वो ओके हो गया है और आपको सबसे नीचे आना है और नीचे ऑप्शन आ रखा है व्यू एंड प्रिंट ऑल, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करोगे आप तो ये सारे सर्टिफिकेट हैं साथियों ये इस तरह से आपको दिखाई देंगे। इन सभी विद्यार्थियों के सर्टिफिकेट हैं साथियों आपको डाउनलोड करना है और डाउनलोड करने के लिए यहाँ पर देखिए ऊपर ऑप्शन आ रखा है प्रिंट का, आप देख सकते हो यहाँ पर प्रिंट का ऑप्शन आ रखा है, इस पर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ प्रिंट दिखाई देगा।
अब देखिए साथियों, यहाँ पर दो बातें, या तो आप डायरेक्टली इसे प्रिंट कर सकते हो या फिर इसे पीडीएफ फाइल में वो डाउनलोड कर सकते हो। अगर आपके विद्यालय में विद्यार्थियों की संख्या ज्यादा है तो यहाँ देख सकते हो अभी तक केवल बयालीस सीट हैं वो ही आई हैं। इसका मतलब है ये फर्स्ट पेज के अंदर जितने विद्यार्थी थे वही आए हैं। अपन सेकंड और थर्ड पेज के भी वो इसी तरह से है वो डाउनलोड करेंगे। तो यहाँ से आप कोई भी एक ऐसा सॉफ्टवेयर है वो डाउनलोड कर लीजिएगा, पीडीएफ सॉफ्टवेयर है वो डाउनलोड कर लीजिएगा और डाउनलोड करने के बाद आप उसे पीडीएफ में है डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए साथियों बात करते हैं ये पीडीएफ वाला सॉफ्टवेयर हमें कहां से डाउनलोड करना, तो ये तरीका भी मैं आपको बता देता हूं। एक बार इसे मैं क्लोज कर देता हूं और इसके लिए साथियों आपको विजिट करना हमारी वेबसाइट पर, और वेबसाइट का नाम है W W dot rajguruji dot com. इस वेबसाइट पर आप जैसे विजिट करोगे तो यहाँ पर देखिए लेफ्ट साइड में डाउनलोड सेक्शन का ऑप्शन आ रखा है। इसमें आपको नीचे ऑप्शन आ रखा है सॉफ्टवेयर का, इस पर आपको क्लिक करना है और जैसे क्लिक करोगे तो आपके सामने एक पेज है वो ओपन हो जाएगा। और पेज ओपन होने के बाद थोड़ा सा आपको नीचे आना है और यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है PDF creator for PC download, ये आपको डाउनलोड करना है और डाउनलोड करने के बाद इंस्टॉल करना है। और जैसे आप इसे इंस्टॉल कर लोगे और जब आप कोई भी डॉक्यूमेंट को प्रिंट करोगे और जहां से आप पीडीएफ क्रिएटर को सिलेक्ट करोगे तो पीडीएफ फाइल है वो डाउनलोड हो जाएगी। चलिए आगे बात करते हैं। तो चलिए यहाँ पर सेव एज पीडीएफ में मैं क्लिक करता हूँ। उसके बाद साथियों आपको नीचे ऑप्शन आ रखा है सेव, सेव पे आपको क्लिक करना है और जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ से आपको लोकेशन पूछेगा और फाइल का नाम आपको यहाँ देना है। जो भी फाइल का नाम आप देना चाहते हो वो सिलेक्ट कर लीजिएगा और इसे सेव है वो कर दीजिएगा। चलिए ये फाइल हमारी है साथियों सेव होगी। चलिए एक बार मैं डेस्कटॉप पर आपको ये दिखा देता हूँ। ये देखिए डेस्कटॉप पर हमारी फाइल है वो सेव हो गई। तो इस तरह से ये जो सर्टिफिकेट है साथियों आपके यहाँ डाउनलोड हो जाएंगे। ये तो पहली पेज की बात थी क्योंकि हमारे इस स्कूल के अंदर 131 स्टूडेंट थे तो अभी तक बयालीस ही जो सर्टिफिकेट है वो डाउनलोड हुए। तो इसी तरह से ये देखिए नीचे जो पेज आ रखा है, हमने फिलहाल पेज नंबर एक को यहाँ से सिलेक्ट कर रखा है। आप बारी बारी करके दो नंबर सिलेक्ट कर लीजिएगा, फिर प्रिंट कीजिएगा, फिर तीन नंबर है वो सिलेक्ट कीजिएगा, फिर प्रिंट कीजिएगा। तो सबसे पहला काम आपका यही है कि आपको psp portal पर विजिट करने के बाद आपको ये जो सर्टिफिकेट है आपको डाउनलोड करते हैं। अब देखिए साथियों बात आती है, मान लीजिए हमने सर्टिफिकेट है वो डाउनलोड कर लिए, क्योंकि जो एक स्टूडेंट है उसको हमें सर्टिफिकेट भी देना है और एक जो मार्कशीट है वो भी देनी है। और मार्कशीट बनाने के लिए आपको साथियों Excel Sheet के बारे में मैंने बताया था, तो सबसे पहले आपको वो Excel Sheet है वो डाउनलोड करनी है। और Excel Sheet साथियों आपको हमारी वेबसाइट में मिल जाएगी और हमारी वेबसाइट का नाम है W W dot rajguruji dot com है साथियों। इस वेबसाइट को आपको विजिट करना है और विजिट करने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे आना है और नीचे आने के बाद देखिए लेफ्ट साइड में यहाँ पर एक ऑप्शन आ रखा है रिजल्ट वर्क बुक्स, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद साथियों इस तरह का पेज है वो ओपन हो जाएगा। यहां से आपको थोड़ा सा नीचे आना है और यहां पर आपको तीन लिंक है वो दिखाई देंगे और तीनों लिंक से आप Excel Sheet है वो डाउनलोड करोगे। ये लेकिन आपको यहाँ पर कुछ खास बातें वो ध्यान में रखनी है। देखिए यहाँ पर रिजल्ट एक्सेल वर्कशीट ओनली 2019-20, यानी ये जो तीनों Excel Sheet है केवल सेशन या फिर सत्र 2019-20 के लिए ही काम करेंगे, अगले सत्र के लिए नहीं काम करेंगे, क्योंकि आपको पता है कि इस साल सभी कक्षा के विद्यार्थियों को अगली कक्षा में बिना परीक्षा के प्रमोट किया है। इसलिए ये जो Excel Sheet है केवल इस साल के लिए ही या इस सेशन के लिए ही काम करेंगी। ठीक है, चलिए यहाँ पर तीन Excel Sheet है, यहाँ पर दो तो 9th क्लास की है और एक है 11th क्लास की। तो अब देखिए साथियों, पहला जो लिंक है इस Excel Sheet से जो विद्यार्थियों की जो मार्कशीट है वो तैयार होगी। ठीक है, वो किस तरह से तैयार होगी मैं आपको बताऊंगा, Excel Sheet में थोड़ा सा काम करके भी आपको दिखाऊंगा, वीडियो के साथ वो आप बने रहे। तो विद्यार्थियों की मार्कशीट के लिए तो आपको ये डाउनलोड करनी है। इसके अलावा अगर आप चाहते हो कि मैं Excel Sheet के माध्यम से ही विद्यार्थियों को सर्टिफिकेट है वो तैयार करूं, तब आप ये 9th क्लास रिजल्ट सर्टिफिकेट वाली शीट है वो आप डाउनलोड कर सकते हो। लेकिन यहाँ एक जानकारी आपको देना चाहूंगा, ये जो सर्टिफिकेट है साथियों मान्य नहीं होगा अगर आप Excel Sheet से तैयार करते हैं, क्योंकि विभाग के द्वारा शाला दर्पण या फिर psp portal पर हर एक विद्यार्थियों के लिए सर्टिफिकेट है वो अपलोड किए हैं, इसलिए वही मान्य होंगे। अगर आप Excel Sheet के माध्यम से सर्टिफिकेट अपने विद्यार्थियों को देना चाहते हैं तो पहले आपको पीएसपी या फिर शाला दर्पण से जो सर्टिफिकेट है वो डाउनलोड करने पड़ेंगे, उसके बाद उसके जो क्रमांक है वो आपको इस सर्टिफिकेट वाली फाइल के अंदर डालने पड़ेंगे, तब आपको वो सर्टिफिकेट है वो दे सकते हो। लेकिन इसकी कोई खास जरूरत नहीं है, अगर आप डाउनलोड करना चाहते हो तो आप कर भी सकते हो, वरना इसका कोई मतलब भी नहीं है। चलिए अब करते हैं 11th क्लास की बात। अगर आपकी 11th क्लास है तो उसका डाटा यानी उसकी मार्कशीट देने के लिए आपको ये जो वर्कशीट है आपको डाउनलोड करनी है। अब यहां पर एक खास बात और ये भी है साथियों, ये जो Excel Sheet है केवल इंग्लिश के अंदर है। अगर आपका विद्यालय दो माध्यम या दो मीडियम में संचालित है, hindi और इंग्लिश के अंदर, तो दोनों का ही डाटा आपको इंग्लिश में यहां चढ़ाना है, क्योंकि विभाग के द्वारा मार्च के बाद जो hindi की सीटें हैं वो पूर्णतः बंद कर दी गई हैं। अगर कोई विद्यालय अपने स्तर पर hindi वर्कशीट तैयार करता है तो उसकी जिम्मेवारी विद्यालय की होगी, विभाग उसकी कोई भी जिम्मेदारी नहीं लेगी, क्योंकि वैसे भी हर स्टूडेंट का जो डाटा है, चाहे अपन फॉर्म भरो, हर जगह इंग्लिश फॉर्मेट ही चलता है, इसलिए इंग्लिश वर्कशीट ही काम करने वाली है। तो आप यहां देख के नहीं समझाए कि यार मेरा तो hindi माध्यम है तो मैं इंग्लिश में डाटा क्यों चढ़ाऊं, ऐसा नहीं है, आपको इंग्लिश में ही वो चढ़ाना पड़ेगा। चलिए यहां से आप फाइल है डाउनलोड कर लीजिएगा, और डाउनलोड करने के बाद अब आपको तरीका बता देता हूं कि आपको कैसे कैसे काम करना। चलिए सबसे पहले अपन 9th की बात कर लेते हैं। 9th की जो फाइल है साथियों इस तरह से वो डाउनलोड होगी। आप जैसे इसमें नीचे शीट दी गई है, देखिए साथियों यहां पर शीट दी गई है। पहली जो शीट है इसका नाम है डाटा फ्रॉम एसडी। ये केवल सरकारी विद्यालयों के लिए है। जो डाटा है shaladarpan portal से डाउनलोड करके यदि इस Excel Sheet में या वर्कशीट के अंदर पेस्ट करेंगे तो सरकारी विद्यालयों को कुछ भी काम नहीं करना, ऑटोमेटिक सारा जो रिजल्ट है वो तैयार हो जाएगा। अगर आपका प्राइवेट विद्यालय है तो डाटा फ्रॉम एसडी वाली जो शीट है इसमें आपको बिल्कुल भी काम नहीं करना है। आपको काम करना है ये जो डिटेल वाली जो शीट है, देखिए ये डिटेल वाली शीट है, इसमें आपको काम करना है। यहाँ पर आपको डेमो मिल जाएगा, ये सारा डाटा आपको यहाँ से डिलीट करना है, जो भी इसमें दिया गया है वो डाटा आपको यहां से डिलीट करना है और अपने विद्यालय का जो नाम है वो इसमें अपडेट करना है। सेशन है वो ऑलरेडी अपडेटेड है। जो भी सूचनाएं आपको अपडेट करनी है पहले आप अपने विद्यालय की अपडेट कर लीजिएगा। अपने जितने भी जो सब्जेक्ट है उन सब्जेक्ट के जितने भी टीचर हैं यहां से आप उसे अपडेट कर लीजिएगा, क्योंकि काफी सारे साथी वो गलती कर देते हैं, डाटा चढ़ा देते हैं और जो सब्जेक्ट टीचर है उनके नाम ही नहीं डालते हैं। तो ये गलती आपको नहीं करनी, ये जितना भी डाटा दिया हुआ है ये सबसे पहले आपको डिलीट करना है।
और इस वर्कशीट में काम करने के लिए साथियों आपसे पासवर्ड मांगेगा। चलिए मैं यहाँ पर जैसे यहाँ पर क्लिक करता हूं तो देखिए यहाँ पर पासवर्ड मांगा है। तो पासवर्ड के लिए आप सिविरा है वो यूज कर लीजिएगा। सिविरा पासवर्ड आपको लगाना है, वो कैपिटल में अगर मानता है तो ठीक है, वरना फिर स्मॉल लेटर में आप लगा लीजिएगा। तो चलिए यहाँ पर स्मॉल लेटर में आपको लगाना है सिविरा, सीधा आपको सिविरा लगाना है। जैसे सिविरा लगाएंगे तो अपनी ये अनलॉक है साथियों ये हो जाएगी, ठीक है। इस तरह से आपको अनलॉक करनी है। फिर आप इसमें जो भी डाटा चढ़ाओ स्टूडेंट्स का वो आप चढ़ा सकते हो, लास्ट में इसको सेव करना। अब देखिए साथियों यहां पर दिक्कत कहां आती है साथियों को, दिक्कत यहां आ रही है। देखिए यहां पर लिखा हुआ है यूनिट टेस्ट, आप देख सकते हो यूनिट टेस्ट यहाँ लिखा हुआ है, और फर्स्ट सेकंड थर्ड टेस्ट यानी तीनों टेस्ट के नंबर आपको 10 में से ही चढ़ाने, इस बात को ध्यान रखना है, 10 में से ही चढ़ाने हैं जो भी स्टूडेंट्स के वो चढ़ाए। इसके बाद जो अपनी अर्धवार्षिक या हाफ ईयरली जो एग्जाम है उसका जो नंबर है 70 में से आपको चढ़ाना है, क्योंकि देखिए 30 ये हो गए और 70 ये हो गए, पूरा 100 का डाटा यहाँ हो गया, ठीक है। अब देखिए समग्र मूल्यांकन वाला आपको यहाँ 100 में से चढ़ाना है। यहाँ पर साथी काफी सारे कंफ्यूज होते हैं, तो देखिए साथियों यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, आपको एक जो विद्यार्थी है उसका जो मूल्यांकन करना 100 नंबर मान के ही आपको करना। मान लीजिए किसी विद्यार्थी को आप 100 में से 70 नंबर देना चाहते हैं तो यहां पर आप 70 नंबर दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप उसे 20 देना चाहते हैं तो आप 20 दे सकते हैं, आपकी मर्जी है, आप कितना भी वो दे सकते हैं, लेकिन उसका समग्र मूल्यांकन आपको देखना है कि विद्यार्थी किस तरह का। अब ये नहीं जो विद्यार्थी बिल्कुल कमजोर है उसको तो आप 100 में से 99 नंबर दे रहे हो और जो सबसे होशियार है उसको 100 में से 20 नंबर दे रहे हो, ऐसा आपको नहीं करना। वो अपने स्तर पर ध्यान रखना आपको कि किस तरह से विद्यार्थियों को नंबर देना है, ठीक है। और वैसे भी खुल के नंबर दो, इस साल तो विद्यार्थियों के लिए मौका है, मैं तो यही कहूंगा। बाकी यहां पर आपको कंफ्यूज नहीं होना। इसी तरह से सभी जो सब्जेक्ट हैं साथियों, इसी तरह से सब्जेक्ट को आपको यहां सेलेक्ट करना है, ठीक है। अब बात आती है एक थर्ड लैंग्वेज की। अब देखिए साथियों यहां पर जो अपनी थर्ड लैंग्वेज है यहां से आपको सिलेक्ट करनी है। देखिए यहां पर संस्कृत है, चलिए जूम करके आपको दिखाता हूं। संस्कृत है, उर्दू है, गुजराती है, पंजाबी है। जो भी आपके विद्यालय में थर्ड लैंग्वेज है वो आप यहां से सिलेक्ट कीजिएगा, तभी वो जो मार्कशीट है वो सही बनेगी, ठीक है। बारी बारी करके आप चढ़ा दीजिएगा। ये चढ़ाने के बाद साथियों आपको थोड़ा सा आगे आना है इसी डिटेल शीट में। देखिए आपको इस पूरी वर्कशीट में केवल और केवल वर्क करना है, केवल ये जो डिटेल वाली जो शीट है इसी में आपको करना, बाकी कोई भी शीट को आपको नहीं छोड़ना है, ठीक है। अगर गवर्नमेंट विद्यालय है तब आपको ये डाटा फॉर्म जो एसडी वाली सीट है इसमें करना है, अगर प्राइवेट विद्यालय है तो केवल आपको डिटेल वाली सीट में काम करना है, ठीक है। इसके बाद आपको थोड़ा सा आगे आना है। अब स्टूडेंट्स की जो अटेंडेंस है वो आपको यहाँ चढ़ानी है। अब देखिए यहाँ पर अटेंडेंस है, टोटल मीटिंग आपको यहाँ लिखनी है। मान लीजिए ये अप्रैल का जो मंथ है, ठीक है, पिछले सेशन की बात करें, ये जो अप्रैल है पिछले सेशन का है, ठीक है। तो यहाँ पर मान लीजिए अप्रैल के अंदर जो अपना विद्यालय है वो कितने दिन लगा, ठीक है, अगर लगा है तो ठीक है, नहीं इसे खाली छोड़ दीजिएगा। फिर करते हैं मई के बाद, मई के अंदर अपना जो विद्यालय है साथियों दस दिन लगा था और दस दिन में बीस मीटिंग होती है। तो चलिए यहाँ पर मैं बीस मीटिंग है वो लगा देता हूं। तो देखिए बीस मीटिंग है वो आ गई, ठीक है। हालांकि बीच में अगर कोई छुट्टी आ जाती वो एक अलग बात है, लेकिन अगर दस डे है तो पर डे की दो मीटिंग्स होती हैं। इसी तरह से आपको ये तो टोटल हो गई उस मंथ की। अब उस विद्यार्थी ने उस महीने में कितने जो प्रेजेंट रहा है वो आपको करना है। मान लीजिए नीचे वाले कॉलम में आपको यहाँ चढ़ाना है, मान लीजिए बीस मीटिंग से केवल वो सोलह मीटिंग में आए, तो इस तरह से आपको बारी बारी करके एक एक करके यहाँ से आपको चढ़ाना है, ठीक है। इसी तरह से तो सभी स्टूडेंट्स की मीटिंग से आपको इसी तरह से चढ़ानी है। इसके बाद साथियों आपको कुछ नहीं करना है, ठीक है। अपने डिटेल्स के अंदर पूरी डिटेल है वो चढ़ा दी, स्टूडेंट्स की रिपोर्ट है वो चढ़ा दी। ध्यान रहे स्टूडेंट्स का नाम है, उसकी कैटेगरी है, उसके पिता का नाम, माता का नाम इंग्लिश में आपको बिल्कुल सही रखना है, ठीक है। बाकी के अगर कॉलम नीचे बच जाए, मान लीजिए यहाँ पर टोटल पिचपन है, फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए पिचपन है, अब आपके नीचे कोई भी डाटा, लेकिन यहाँ पर देखिए डाटा आ रहा है, इसको आपको डिलीट कर देना है। ये जो डाटा है इसको डिलीट करना है और डिलीट करने के लिए यहाँ पर इसको आपको सिलेक्ट करना है और सिलेक्ट करने के बाद कीबोर्ड से डिलीट की प्रेस कर देना। इस तरह से पूरा डाटा वो डिलीट हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए आपको सर्टिफिकेट देना है और सर्टिफिकेट देने के लिए देखिए यहाँ पर एक लास्ट में शीट का नाम है फुल रिपोर्ट, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करते देखिए इसी तरह से जो भी मार्कशीट है वो बनकर तैयार हो जाएगी। आप देख सकते हो बारी बारी करके इनको आप प्रिंट है वो साथियों कर सकते हो। यहाँ पर अपने विद्यालय का नाम चेक कर लेना, ठीक है, सेशन वो चेक कर लेना, विद्यार्थी के S R number, roll number सब कुछ है वो आप चेक कर लीजिए, ठीक है। यहाँ पर देखिए साथियों एक थोड़ी सी मिस्टेक यहाँ आ सकती है। ये देखिए एनुअल थ्योरी वाला जो ऑप्शन है इसको आप हाइड भी कर सकते हो क्योंकि ये आपको जरूरत नहीं है, तो ऐसे आप हाइड भी कर सकते हो, फिर आप इसे प्रिंट है वो भी कर सकते हो, क्योंकि ये जो प्रैक्टिकल है वो नाइन्थ क्लास में नहीं होता है, केवल जो वोकेशनल वाले जो सब्जेक्ट होते हैं उनके लिए होता है, तो नॉर्मल विद्यालयों के लिए नहीं होता, जहां पर वोकेशनल जो सब्जेक्ट होते हैं उनके लिए होता है। तो आप इसे इन रो को या कॉलम को आप हाइड है वो कर सकते हो। तो ये तो रही साथियों नाइन्थ की बात, ठीक है। इसके बाद देखिए साथियों यहाँ पर मैं 11th की जो सीट है वो एक बार आपके लिए खोल लेता हूं, ठीक है। ये 11th की सीट है, इसी तरह से आपको यहाँ डिटेल्स में जाना है, ठीक है। डिटेल्स में जाने के बाद देखिए ये बड़ी हो जाती है तो यहाँ पर इसकी साइज आप छोटी कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर मैं शो कर लेता हूँ इसकी साइज, तो नॉर्मली ये ठीक ठाक है वो दिखने लग जाएगी। यहाँ पर भी आपको उसी तरह से अपने स्कूल का नाम है, स्टूडेंट्स का रिपोर्ट है, डाटा वो सब कुछ चढ़ाना है, ठीक है। फिर यहाँ पर भी जो नंबर है साथियों वो भी उसी प्रकार से आपको चढ़ाने हैं, जो फर्स्ट सेकंड थर्ड है उसको 10 में से चढ़ाने हैं, फिर जो हाफ ईयरली एग्जाम उसको 70 में से, और जो समग्र मूल्यांकन है वो 100 में से आपको चढ़ाना है। अब देखिए साथियों जो 11th की सीट है सभी फैकल्टी या संकायों के लिए होती है, आर्ट्स के लिए है, कॉमर्स के लिए, साइंस के लिए। अब यहाँ सब्जेक्ट को हमें सेलेक्ट करना है। अब देखिए मान लीजिए आपके विद्यालय में आर्ट्स है तो यहाँ पर बाय डिफॉल्ट आपको जो सब्जेक्ट है देखिए कॉलम दे रखा है, यहाँ पे अपन जूम करके देखते हैं, यहाँ पर देखिए नीचे सेलेक्ट कीजिएगा, जो भी सब्जेक्ट है उसको आप सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। जो तीन ऑप्शनल सब्जेक्ट होते हैं उनको यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है। साइंस है तो साइंस वाले सब्जेक्ट है वो सेलेक्ट कर सकते हैं, और कॉमर्स है वो कॉमर्स वाले कर सकते हैं। इसके अलावा जो आर्ट्स वाले हैं वो आर्ट्स वाले भी कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर एक मैथ है वो सेलेक्ट करता हूँ, तो आप देख सकते हो नीचे मैथ हो गया। चलिए यहाँ पर ऊपर मैं और भी कोई सब्जेक्ट है वो सिलेक्ट करता हूँ, चलिए पॉलिटिकल साइंस कर लेता हूं, तो देखिए सभी यहाँ पॉलिटिकल साइंस है वो हो गया। इसके अलावा यदि साइंस का कोई भी सब्जेक्ट अपन लेते हैं तो चलिए मैं यहाँ पर कोई भी एक साइंस का सब्जेक्ट है वो आपको दिखाने के लिए ले लेता हूं। तो यहाँ से देखिए मैंने फिजिक्स है वो साइंस का ले लिया, तो यहाँ पर फिजिक्स हो गई। तो ये तो एक सब्जेक्ट हो गया। इसके बाद साथियों अगला जो सब्जेक्ट आपको थोड़ा सा आगे आना है, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखिए hindi लिटरेचर है, तो यहाँ से भी जो भी आपके विद्यालय में सब्जेक्ट है वो यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसी तरह से तीन जो ऑप्शनल सब्जेक्ट होते हैं वो आपको बारी बारी करके यहाँ से सेलेक्ट करने और सबका जो डाटा है वो साथियों आपको यहाँ भरना, ठीक है। मार्कशीट जब आप प्रिंट करो तो एक बात का विशेष आपको ध्यान देना है, और यहाँ पर आपको स्टूडेंट्स की जो अटेंडेंस है, जो प्रेजेंट है, वो आपको टाइप करने हैं, यानी डाटा वो आपको फीड करना है, ठीक है। कई बार देखिए साथियों क्या होता है, मान लीजिए अगर पिछले सेशन की बात करें अपन 9th या फिर 11th की, तो यहाँ पर देखिए जो अप्रैल है वो अप्रैल में तो केवल एग्जाम हुई थी और 1 मई से नया सेशन है वो लास्ट ईयर है वो शुरू हो गया था। अब यहाँ पर पहला जो कॉलम है इसमें अप्रैल आ गया, तो चाहो तो आप इसे मई से कर सकते हो। अगर लास्ट कॉलम देखें तो यहाँ पर देखिए अप्रैल यहाँ पे आया हुआ है। तो इस साल हमें डाटा तो वैसे तो मार्च तक का ही लेना है अटेंडेंस, क्योंकि 13 मार्च तक का अटेंडेंस है विद्यार्थियों की मीटिंग संख्या अपने को लेनी है। लेकिन अगर आप इसे चेंज करना चाहो कि मैं यहाँ पर अप्रैल की जगह पहले मई आए फिर जून आए, अब देखिए यहाँ पर जून का कॉलम है नहीं है, क्योंकि देखिए जून में भी अपने विद्यालय वो लगा था, 10 दिन लगा था जब अपना सेशन शुरू हुआ था, ग्रीष्मकालीन अवकाश होने के बाद जून से अपना विद्यालय वो शुरू हुआ, तो यहाँ पर देखिए जून नहीं है, तो आप यहाँ से नाम वो चेंज कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर अगर इसको चेंज करेंगे तो यहाँ पर डबल क्लिक करेंगे तो देखिए अभी इस Excel Sheet में तो ये एडिट हो रहा है। चलिए एक बार अपन 9th वाली चेक करके आपको दिखाता हूँ, जो एरर आता है वो मैं आपको दिखाता हूँ। चलिए ये 9th की है और डिटेल शीट में मैं चलता हूं, यहाँ पर मीटिंग वाले ऑप्शन के अंदर मैं चलता हूं। ये देखिए मीटिंग वाला ऑप्शन यहाँ पे आ गया और यहाँ पर मान लीजिए अपन अप्रैल में मई करना चाहते हैं, इस पर क्लिक करते हैं तो देखिए यहाँ पर प्रोटेक्ट शीट है ये बता रहा है, ठीक है। इसका मतलब ये पूरी शीट है प्रोटेक्ट है, आपको इसे अनप्रोटेक्ट करना वरना ये एडिट नहीं होगा। और अनप्रोटेक्ट करने के लिए इस Excel Sheet का बाय डिफॉल्ट साथियों जो पासवर्ड होता है वो DKF होता है स्मॉल लेटर में, DKF होता है। और यहाँ पर देखिए ऊपर आपको जो मेनू बार है, जो रिव्यू वाला ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है और देखिए अनप्रोटेक्ट शीट है, इस पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको DKF लिखना, DKF। चलिए अनप्रोटेक्ट हो गई है और अब यहां से अपन आसानी से इसमें एडिट है वो कर सकते हैं। देखिए साथियों ये एडिट करने के बाद आपको वापस इस शीट को प्रोटेक्ट करना है और वापस आपको वही पासवर्ड डालना DKF। अगर आप चेंज कर दोगे तो बाद में इस शीट का आपका पासवर्ड याद नहीं रहेगा, तो कोई भी माइका लाल आपकी इस शीट को ओपन नहीं कर पाएगा। तो ऐसे में बाय डिफॉल्ट जो पासवर्ड है वही आपको रखना है, ठीक है। तो ये समस्या आती है सबसे ज्यादा, तो आप इसे एडिट है वो कर सकते हैं। चलिए एक बार 11th वाले में वापस खोल लेता हूं, ठीक है। अब देखिए मान लीजिए हमने मीटिंग संख्या है वो अपन डाल दी, टोटल डाल दी और बच्चों का डाटा मार्क्स वो चढ़ा दिए, डिटेल वो चढ़ा दिए और जो बेकार की रहे उनको आपको डिलीट करना है, ठीक है। इसके बाद जो सर्टिफिकेट है वो इस तरह से आ जाएंगे, ठीक है। अब देखिए साथियों ये जो सर्टिफिकेट है और वो जो सर्टिफिकेट है वो अलग अलग है, ठीक है। इस बात को आपको ध्यान रखना, यहाँ पर सर्टिफिकेट नंबर नहीं। अब देखिए साथियों यहाँ पर विद्यार्थी का जो यूनिक क्रमांक नंबर है वो आपको psp portal से डालना है, लेकिन इस Excel Sheet में अभी भी वो ऑप्शन नहीं आ रहा है। अगर डिटेल्स में देखें तो कहीं पर भी अपन वो ऑप्शन में नहीं डाल सकते जो सर्टिफिकेट नंबर है। तो आपको इस Excel Sheet का, इस सर्टिफिकेट का वैसे भी कोई मतलब है वो नहीं रह जाता, आपको तो केवल जो मार्कशीट है वो आपको प्रिंट करनी है, ठीक है। इसी तरह से देखिए मार्कशीट है वो शो हो जाएगी और ये प्रिंट करने के बाद आपको हस्ताक्षर सहित विद्यार्थी को है वो देनी है और इस Excel Sheet को आपको सेव रखना है। अब देखिए साथियों मैं एक सर्टिफिकेट वाली Excel Sheet की बात कर रहा था, वो भी मैं आपको दिखा देता हूं। ये देखिए सर्टिफिकेट वाली Excel Sheet है।
अगर यहाँ पर डाटा एंट्री में करें तो यहाँ पर आपको विद्यार्थियों का पूरा डाटा आपको यहाँ डालना है, ठीक है। जो भी डाटा है, विद्यार्थी का नाम है, पिता का नाम, माता का नाम आपको डालना है। और डालने के बाद ये देखिए रिजल्ट शीट है इस तरह से तैयार हो जाएगी और सर्टिफिकेट है आपको इस तरह से तैयार हो जाएंगे। अब यहां से आप देखिए, मान लीजिए ये देखिए रोल नंबर है विद्यार्थी का, जिस भी विद्यार्थी का आप सर्टिफिकेट प्रिंट करना चाहते हैं तो यहां पर आपको क्लिक करना है। देखिए साथियों यहां पर क्लिक करना, जैसे यहां पर मैं दो लगाऊंगा, आप देख सकते हो यहां पर दो लगाऊंगा तो दूसरा जो सर्टिफिकेट है वो आ जाएगा। इसी तरह से आपको बारी बारी आपको लगाना, अगर आप चाहो तो कर सकते हो, वरना इसका कोई मतलब नहीं रह जाता है। तो साथियों इस प्रकार से हम Excel Sheet की मदद से विद्यार्थियों को मार्कशीट है वो वितरित है वो कर सकते हैं। अब देखिए साथियों, कई बार क्या होता है कि हमारी वेबसाइट पर हो सकता है कि आप जब ये Excel Sheet डाउनलोड कर रहे हो और जो लिंक है वो वर्क नहीं कर रहा हो, तो अगर ऐसी समस्या आपको आ रही है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कीजिएगा, मैं इसे तुरंत वो सोल्व कर दूंगा और जो भी एरर आ रहा हो उसको आप मुझे कमेंट में जरूर बताएगा। तो चलते हैं वापस कैमरे की तरफ। तो साथियों इस प्रकार से हम कक्षा 9th और 11th का रिजल्ट है वो तैयार कर सकते हैं। शायद आप समझ गए होंगे कि किस तरह से हमें जो सर्टिफिकेट है वो डाउनलोड करने हैं और किस तरह से हमें Excel Sheet में वो काम करना है। देखिए साथियों इसके अलावा यदि आपके कोई कंफ्यूज है, आपके कोई सवाल है तो आप वीडियो के नीचे वो कमेंट कर सकते हैं, मैं आपकी हेल्प करने की पूरी कोशिश करूंगा। अब साथियों मैं बात करता हूं कुछ इंपॉर्टेंट बातों की, जो कि मैंने वीडियो की शुरुआत में आपको बताई थी कि इस वीडियो के लास्ट में कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं वो भी अपन करने वाले हैं। तो देखिए साथियों अभी जो Excel Sheet आप देख रहे हो जिसमें आप डाटा चढ़ाने वाले हो, इसमें अभी अपडेट चल रहा है। हो सकता है विभाग के द्वारा कोई नई जो शीट है वो बाद में अपडेट कर दे, जिसकी जानकारी तो आपको मैं आगे की वीडियो में दे दूंगा। अब इसका मतलब ये नहीं, आपको कंफ्यूज नहीं होना कि आपको जो Excel Sheet जो अभी हम बात कर रहे थे जहां से आप डाउनलोड करने है उसमें आपको डाटा चढ़ाना है या नहीं चढ़ाना, तो ऐसा आपको बिल्कुल नहीं सोचना। इसमें आपको जो डाटा वो फीड करना है। बाय the मान लीजिए विभाग के द्वारा एक नई जो Excel Sheet है अपडेटेड आ गई, तो आप पुरानी वाली जो Excel Sheet है उससे डाटा को कॉपी कीजिएगा और नई वाले में पेस्ट कर दीजिएगा, इससे आपके समय की बचत हो जाएगी, बाकी आपको कुछ भी नहीं करना है। तो आप जो ये Excel Sheet फिलहाल हमने जिस Excel Sheet की बात की उसमें अपना डाटा वो चढ़ा लीजिएगा और बाद में अगर नई अपडेट आ जाती है, देखिए यहाँ पर 99% मैं गारंटी नहीं ले रहा हूं कि अपडेट आ ही जाएगा, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि अपडेट आ जाएगा, है ना, तो वो डाउनलोड आप कर लेना और नया वाला जो डाटा है वो पुराने वाले से कट कॉपी पेस्ट है वो कर देना, ठीक है। एक तो इंपॉर्टेंट बात ये थी। दूसरी इंपॉर्टेंट बात ये है साथियों, जब भी आप किसी भी कक्षा के विद्यार्थियों का जो क्रमोन्नति का जो सर्टिफिकेट यदि आप डाउनलोड करो psp portal या फिर shaladarpan portal से, तो उन सभी का जो सर्टिफिकेट है आपको दो कॉपी में प्रिंट आउट लेना है, ठीक है। आप पीडीएफ फाइल बनाकर आप अपने पीसी में भी उसे डाउनलोड कर सकते हैं, लेकिन देखिए इलेक्ट्रॉनिक चीजों का कोई भरोसा नहीं, कब जाने खत्म हो जाए इसका कोई मतलब नहीं होता है, तो आप उसकी हार्ड कॉपी है वो रखिएगा। एक कॉपी तो आपको विद्यार्थी को देनी है, ठीक है, मोहर वगैरह वगैरह लगा करके, और एक कॉपी आपको अपने विद्यालय के रिकॉर्ड में रखनी है, ठीक है। अलग से आपको इसके लिए एक फाइल है वो तैयार करनी है, क्योंकि हो सकता है मान लीजिए आज से दो साल बाद में किसी विद्यार्थी को इस सर्टिफिकेट की जरूरत पड़ गई और आपका पीसी वो क्रैश हो गया, आपके हार्ड डिस्क डिलीट हो गए, डाटा है वो डिलीट हो गया, फिर आप कहां से दोगे। अगर आपके पास प्रिंट आउट है तो जब चाहो आप उसकी फोटोकॉपी निकालकर अपने विद्यार्थियों को दे सकते हो। तो भैया ये तो थी मेरी तरफ से दो इंपॉर्टेंट बातें, शायद आप समझ गए होंगे। और इसके अलावा भी कोई कंफ्यूजन सवाल है तो आप मुझे सवाल किया करो ताकि मैं उसकी जानकारी आपको देता रहूं। साथियों मुझे ये बताना कि आज की जानकारी आपको कैसी लगी। अगर जानकारी वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना और वीडियो को शेयर कर देना। और मैं तो यही आपको राय दूंगा, आपके जितने भी स्कूल साथी हैं उन साथियों को वीडियो जरूर शेयर कीजिएगा ताकि उनके मन में भी काफी कंफ्यूज चल रहे हैं वो सारे कंफ्यूज वो क्लियर हो जाए। मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।